नमस्कार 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 दोस्तों, मैं niklesh Jain Hindi ChessBase India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। दोस्तों वैसे तो मैं आज एक गेम का वीडियो लेके आने वाला था, लेकिन एक बहुत ही खास खबर सामने आ गई तो मुझे लगा इस पर वीडियो बनाना जो है बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये खबर जुड़ी हुई है विश्व शतरंज चैंपियनशिप से, जो कि नवंबर में शुरू होने वाली है। भारत के डी गुकेश, 18 वर्षीय डी गुकेश खेलेंगे 31 साल के डिंग लीरेन, जो कि मौजूदा विश्व चैंपियन हैं। और अगर गुकेश ये मुकाबला जीते तो वो दुनिया के इतिहास के सबसे कम उम्र के वर्ल्ड चैंपियन बन जाएंगे। तो इस टूर्नामेंट में कुछ रेगुलेशंस में बदलाव किया गया है, जो कि पिछली विश्व चैंपियनशिप हुई थी नेपोमिन्सी और डिंग लीरेन के बीच। तो क्या कुछ बदला है, क्या है इस टूर्नामेंट की बड़ी बातें, खास हाईलाइट, वो जानने के लिए जो है बने रहिएगा इस वीडियो के अंत तक। तो फीडे ने अनाउंस किया है कि विश्व शतरंज चैंपियनशिप ऑफिशियली अभी अनाउंस हो गया है कि आ, सिंगापुर में होगी नवंबर 20 से दिसंबर 14 तक। तो अब इसमें सब कुछ शामिल कर लिया जाता है, मैच की ओपनिंग सेरेमनी और वो बाकी सारी चीज़ें भी। तो असल जो मैच है वो जैसा कि हम सभी जानते हैं, वो अभी आपको बताऊंगा कि किस दिन शुरू होगा। तो सबसे पहले जो की हाईलाइट है रेगुलेशंस के, मुख्य जो नियम है वो क्या है, तो चौदह क्लासिकल गेम होंगे। आपको याद होगा अगर आप में से कुछ लोगों ने विश्व शतरंज चैंपियनशिप 2013 देखी हो, जब Viswanathan Anand और कार्लसन के बीच मुकाबला हुआ था, और उसके अगले बार भी मॉस्को में जो मुकाबला हुआ था आनंद जी और कार्लसन के बीच में, तब वो 12 मैच की विश्व चैंपियनशिप होती थी। लेकिन उसके बाद इसे बढ़ा करके पिछले जब कार्लसन ने अंतिम बार नेपो को हराया तो 14 क्लासिकल मुकाबले कर दिए गए। और क्या बदलाव किया गया कि पहले जो 120 मिनट होंगे जहाँ पे 40 चालें चल रही होंगी, वहाँ पे कोई इंक्रीमेंट नहीं होगा। मतलब पहली 40 चालों के लिए जो टाइम आप लेंगे उस दौरान ऐसा नहीं होगा कि अगर टाइम किसी के पास कम बचता है तो वहाँ पे कोई इंक्रीमेंट वाली सुविधा नहीं होगी। इंक्रीमेंट कब से जुड़ेगा? जब 40 चालें पूरी हो जाएंगी और बाकी के खेल के लिए 30 मिनट और दिए जाएंगे, तब जो है इकतालीसवीं चाल से 30 सेकंड का इंक्रीमेंट जुड़ जाएगा। तो ये एक बड़ा बदलाव है। इसमें इससे आप समझिए खिलाड़ी अगर टाइम प्रेशर में आ गया, कोई किसी ने कोई खतरनाक नॉवेल्टी खेल दी बोर्ड के ऊपर और आप उसको नहीं संभाल पाए, और आपने पोजीशन संभाल भी लीजिए मान लीजिए, लेकिन उसको संभालने में आपने कुछ एक्स्ट्रा, कुछ ज़रूरत से ज़्यादा समय खर्च कर दिया, तो ये बहुत ही क्रिटिकल हो सकता है रिजल्ट निकालने के लिए। ओके, तो इसके बाद आप देखें तो साढ़े सात पॉइंट टोटल चाहिए, क्योंकि भाई चौदह राउंड है, तो जो भी साढ़े सात बना लेगा वो विश्व चैंपियन जो है वो बन जाएगा। टाई ब्रेक में क्या किया गया है कि खिलाड़ियों से बात की गई है और टाई ब्रेक जो है वो निकाला गया है कुछ इस तरीके से कि कि 2023 के मैच में क्या था कि चार गेम होते थे 25 मिनट के 10 सेकंड का इंक्रीमेंट। इस बार चार गेम होंगे 15 मिनट के 10 सेकंड के इंक्रीमेंट के साथ। तो मतलब ये एक हल्का सा बदलाव किया है, फॉर्मेट को और फास्ट कर दिया गया है। अगर स्कोर बराबर रहता है तो चार गेम के बाद, तो उसके बाद दो रैपिड गेम जो है दस मिनट के खेले जाएंगे पाँच सेकंड के इंक्रीमेंट के साथ। इसके बाद भी स्कोर बराबर रहता है अगर, तो फिर तो नेक्स्ट टाई ब्रेक में जो है एंट्री हो जाएगी। नेक्स्ट टाई ब्रेक में क्या होगा, दो दो गेम होंगे ब्लिट्स के प्लेऑफ के, तीन थ्री प्लस टू के। अगर उसमें परिणाम नहीं निकलता है, सेम रहता है रिजल्ट, तो उसके बाद एक सिंगल गेम होगा तीन मिनट ईच प्लेयर का और दो सेकंड के इंक्रीमेंट के साथ। अगर उसमें वो गेम भी ड्रॉ रहता है, मान लीजिए एक और तीन थ्री प्लस टू का एक मैच और खेला जाएगा, वो भी ड्रॉ रहता है, मान लीजिए कि so if the game is draw another game of three minute of play, उसके बाद दो वो होगा। और अगर मान लीजिए कि उसके बाद भी uh, रहता है गेम ड्रॉ, तो अच्छा जो दूसरा मैच होगा वो कलर रिवर्स में होगा अगर होगा तो, मतलब पहला जो ब्लिट्स हुआ uh, उसके बाद दूसरा कलर रिवर्स में होगा। और uh, और ये जो प्रोसेस है तब तक चलती रहेगी एक सिंगल ब्लिट्ज मैच की जब तक कि कोई एक खिलाड़ी जो है वो जीत नहीं जाता। तो एक काफ़ी एक बदलाव जो है वो मेन किया गया है। रैपिड, खासतौर पे जो रैपिड का फॉर्मेट था बेसिकली उसको छोटा किया है, और जो ब्लिट्स का फॉर्मेट था पिछले बार की विश्व चैंपियनशिप में फाइव प्लस थ्री से शुरू होता था, उसको थ्री प्लस टू पे ही रखा गया है शुरुआत से। अच्छा, प्राइजेस बड़ी खास चीज़ है, इसको फीडे ने अलग तरह से जो इस बार डिवाइड किया है। हर प्लेयर जो है वो उसको एक गेम जीतने पे दो लाख डॉलर मिलेंगे अगर आपने मैच जीता है तो। तो अब आप इसको समझ लीजिए कुछ इस तरीके से कि अगर मान लीजिए कि कोई मैच जीता एक, तो उसको करीब एक करोड़ साठ लाख रुपए एक मैच जीतने के लिए मिलेंगे। उसके बाद की जो भी राशि होगी, जो भी मैच जीते हुए मैच है, मान लीजिए कि गुकेश ने तीन मैच जीते, डिंग ने तीन मैच जीते, तो मान लीजिए कि धनराशि जो है वो समझ लीजिए कि आ, ये ये जो आप वन पॉइंट पॉइंट वन मतलब करीब करीब पाँच करोड़ पाँच करोड़ दोनों को ऐसे मिल जाएंगे और बाकी के जो है वो फिफ्टी फिफ्टी डिवाइड हो जाएंगे। तो ये एक मैं एक अंदाज़ा आपको बता रहा हूँ। तो ये सिर्फ एक हो सकता है, हो सकता है कोई कोई ना कोई तो चार ही जीतेगा तभी वो पहुंचेगा, अगर मैं इस तरीके से चलूँ तो। और अगर मान लीजिए कि मैच जो है वो टाई ब्रेक में डिसाइड हुआ तो फिर ये जीत हार का सिस्टम जो है पूरा चेंज हो जाएगा और उसके बाद फिर जो जीतेगा उसको one lakh thirty thousand dollar और सॉरी तेरह लाख और यहाँ पे बारह लाख, ऐसे कुछ इस तरीके से जो है वो प्राइस फंड जो है वो डिवाइड कर दिया जाएगा। शेड्यूल क्या होगा अब इसको देख लेते हैं यहाँ पर। तो विश्व चैंपियनशिप का शेड्यूल जो है बेसिकली 20 नवंबर से शुरुआत हो जाएगी, अराइवल है, 23 नवंबर को ओपनिंग सेरेमनी है, 24 नवंबर को फ्री डे है और 25 नवंबर से राउंड शुरू होगा। तो 25, 26, 27 को तीन राउंड होंगे, 28 को रेस्ट डे होगा, फिर उनतीस तीस एक उनतीस तीस नवंबर को होगा और एक दिसंबर को छठा राउंड होगा। मतलब तीन तीन राउंड के बाद ब्रेक है, फिर एक फ्री डे आएगा, फिर उसके बाद तीन दिसंबर से शुरुआत हो जाएगी। तो सातवां राउंड, आठवां राउंड, नौवां, ये तीन चार पाँच दिसंबर को होंगे। छः दिसंबर को फ्री डे आ जाएगा, फिर सेवन दिसंबर और एट दिसंबर, नाइन दिसंबर, ये बैक टू बैक तीन राउंड होंगे और उसके बाद दस दिसंबर को ब्रेक है, फिर ग्यारह दिसंबर को तेरहवां राउंड होगा, चौदह दिसंबर को, ए, बारह दिसंबर को चौदहवां राउंड होगा और अगर ज़रूरत पड़ी तो तेरह दिसंबर को टाई ब्रेक होगा। और अगर इसके पहले ही विश्व चैंपियनशिप खत्म हो गई, किसी ने बहुत पहले ही साढ़े सात कर लिए, जो कि यूजली कम होगा मुझे लगता है, तो अन्यथा ये इसी तरह से जो है वो चलने वाला है। चौदह दिसंबर को क्लोजिंग सेरेमनी होगी, पंद्रह दिसंबर को खिलाड़ी अपने अपने देश जो है वो लौट जाएंगे। तो ये बड़े बदलाव हैं विश्व शतरंज चैंपियनशिप में गुकेश और डिंग लीरेन के। इसके बारे में फीडे ने जो है वो अपना स्टेटमेंट जो है वो जारी कर दिया है। और सबसे बड़ा जो बदलाव है मुझे लगता है कि एक तो टाई ब्रेक का बदलाव है और दूसरा बदलाव ये जो एक मैच जीतने पे आपको एक करोड़ साठ लाख, एक करोड़ साठ लाख रुपए मिलेंगे, ये कुछ है, मतलब मैच जीतने को प्रोत्साहित किया है कि जितने आप मैच जीतो उसमें आपको ज़्यादा पुरस्कार राशि जो है वो मिलेगी। हालांकि मुझे नहीं लगता कि जब कोई मैच चलता है तो खासतौर पर विश्व चैंपियनशिप की तो कोई खिलाड़ी जो है वो पुरस्कार राशि के बारे में सोच रहा होता है, क्योंकि हारने पे भी उसको ठीक ठाक राशि ही मिलने वाली है, तो उसकी पूरी नज़र जो होती है इतिहास में अपना नाम दर्ज करने में होती है। तो फिलहाल जो प्रदर्शन चल रहा है, डिंग लीरेन विश्व में पंद्रहवें स्थान पर हैं, गुकेश सातवें स्थान पर हैं। गुकेश की रेटिंग डिंग लीरेन से करीब बत्तीस पॉइंट, तीस बत्तीस पॉइंट ज़्यादा हो रही है, तीस पॉइंट करीब करीब। ओलंपियाड आ रहा है बस एक हफ्ते में ही, तो उसके बाद हमें पता लगेगा कि दोनों की रेटिंग क्या होती है ओलंपियाड के बाद। फिलहाल के करंट प्रदर्शन पे हम देखें तो निश्चित तौर पर गुकेश का पलड़ा अभी फिलहाल भारी नज़र आ रहा है, लेकिन डिंग लीरेन शानदार खिलाड़ी हैं, विश्व चैंपियन भी हैं और एक अच्छा खिलाड़ी कब फॉर्म में आ जाए आप कह नहीं सकते। आप लोगों को क्या लगता है अगर ये विश्व चैंपियनशिप होगी तो कितने के मार्जिन से कौन सा खिलाड़ी जीतेगा? प्लीज़ कमेंट बॉक्स पे कमेंट करें और हम इन कमेंट्स को याद रखेंगे जब विश्व चैंपियनशिप हो रही होगी। और अगर आप में से किसी ने जो है वो सही जवाब दिया होगा तो उसको भी ज़रूर हम उल्लेखित करेंगे और देखते हैं, हो सकता है कि आपके लिए कुछ हम लेकर के भी आएँ इस तरह की आ, कोई प्रतियोगिता। खैर अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद दोस्तों।